हेलो और वेलकम टू मेट मोटर हिंदी मैं हूँ अफ्ताब दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं औल निव अपकमिंग अपाची आटीर वन सिक्ष्टी फाइप आर्पी के बारे में आर्पी रिपर्जेंट रेसिंग पफ़र्मेंस इस वीडियो में हम डीटेल में बात करेंगे कि अपकमिंग अपाची आटीर वन सिक्ष्टी फाइप आर्पी में क्या कुछ आपको ओफर किया जाता है इसमें कौन-कौन सी फीचर्स को एड़ किया है कमपनी ने इंजन स्पेसिफिकेशन, सस्पेंशन, ब्रेकिंग सिस्टम, ग्राफिक्स, लाइटिंग सेटप और वीडियो में हम देखते हैं कि यह गाड़ी के अपनी प्राइस को जस्टिफाई कर पाती है नहीं क्योंकि काफी सारे लोग इसको ओबर प्रैस गाड़ी बोल रहे हैं इसमें टोटल साथ सबसे बड़े बदलाव किये गए हैं जिसके वज़ा से यह गाड़ी का प्रैस थोड़ा सा महंगा हो गया है सो आप वीडियो का एंड तेक देखिए मैं आपको आगे बताने वाला हूँ और साथी साथ इस चैनल पर अगर पहली वरा हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर ले मैं आपके लिए इसे ही कॉंटेंट लेके आते रहता हूँ सो लेट से स्टार्ट दे वीडियो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंजिन स्पैसिफिकेशन की बारे में इस गाड़ी में 164.9 सेसी का सिंगल सिलंडर 4 स्टोक ओयल कूल्ड एसो असी एफ़ाई इंजिन देखने को मिलता है जो 19.2 PS of power 10,000 rpm पे एंड 14.2 Nm of torque 8,750 rpm पे जनरेट करता है सो दोस्तों ये जो गाड़ी है इस गाड़ी में आपको काफी ज़्यादा power देखने को मिलता है इस segment में company के तरफ से इसको performance oriented गाड़ी कहा जा रहा है इसलिए इस गाड़ी में आपको इतना ज़्यादा power इतने high rpm पे देखने को मिलता है और इसलिए ये गाड़ी अपनी segment के सबसे performance oriented गाड़ी कही जा रही है दूसरा दोस्तों हम बात करते हैं कि इसमें second क्या change हुआ है तो second इसमें आपको brass coated chain देखने को मिलता है chain and a pocket देखने को मिलता है like Apache RR310 ये क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ आप screen पे देख रहे है जो brass chain coated जो ये chain होता है इसमें आपको कभी जंग नहीं लगता है काफी ये long lasting होता है तो इस गाड़ी में आपको ये chain देखने को मिलता है third number जो दोस्तों update है इसमें आपको sleeper clutch assist देखने को मिलता है जो की बहुत अच्छी features है fourth number जोस्तों इस गाड़ी में braking system को थोड़ा सा बहतर किया गया है अब क्योंकि ये एक high performance गाड़ी है इसलिए इसको control करने के लिए braking system अच्छी होनी चाहिए तो इसलिए इस गाड़ी में 240 mm का disc brake rear में देखने को मिलता है Apache आपको normal वाली में special edition में 200 देखने को मिलता है और इसमें आपको 240 को देखने को मिलता है तो इससे आपका braking system जो है वो थोड़ा सा बहतर हो जाता है fifth number अगर update की बारे में बात करें तो इसमें आपको new racing graphics देखने को मिलता है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं देखरें मतलब काफी sports सी गाड़ी लग रही है अब क्योंकि एक racing oriented गाड़ी है इसलिए जो इसमें मतलब starting का जो इस गाड़ी का 200 unit होगा जो 200 unit production होगा starting का वो आपको इस graphics में देखने को मिलेगा जो आपको स्क्रीन पर देख रहे हैं 200 के बाद आपको फिर नॉर्मल वाले जो अपाची में color आता है उसमें आपको देखने को मिलेगा तो अगर आपको ये graphics अच्छा लग रहा है तो भाई आप जाओ तुरंट भाई book कर लो सिक्स नंबर अगर अपडेट की बारे में बात करें तो सुवा का suspension system इसमें दिया हुआ है सुवा का telescopic suspension फ्रंट में दिया हुआ है और सुवा का ही monosock suspension system rear में दिया हुआ है सुवा का दोस्तों जो suspension होता है वो काफी heavy होता है काफी sportsy ये suspension होता है थोड़ा सा costly होता है इसलिए बहुत ही कम brand इसको अपने गाड़ियों में यूज करती है ये जो suspension होता है ये काफी performance oriented होता है जो saw को proper तरीके से और बहुत deeply absorb करता है road और tire का contact बना कर रखता है जिसके वज़े से braking system काफी अच्छी हो जाती है काफी कम दूरी में आप अपनी bike को control कर सकते हैं 7th number अगर आप date की बारें बात करें तो इस गाड़ी में 2 kg weight को कम किया गया है जिसके वज़े से इसका performance काफी अच्छी हो जाती है इसका top speed भी काफी अच्छी हो जाएगा तो दोस्तो ये रहा total साथ सबसे बड़ा बदलाव जो की इस गाड़ी में आपको देखने को मिल जाता है तो आप देख सकते हैं कि यही सारे features की वज़ा से इस गाड़ी का price 1.45 लाक रुपीज हो गया है तो आप अमने रहे comment section में जरूर बताना है का यह price इस गाड़ी को justify क कर पाती है नहीं आगी दोस्तों वीडियो कहीं पर खतम करते हैं मिलता है फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए helmet पहनी है सीट पर लगाई और सुरक्षित रहिए धन्यवाल